Hey my beautiful viewers, welcome to MT kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ chicken65 की Recipe जो बहुत ही यम्मी बनती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। चलिए इसे किस तरह से बनाते हैं ये देखते हैं। मैं यहाँ पे 500 ग्राम उतना chicken ली हूँ। यहाँ पे मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया है। यहाँ पे आप बोनलेस वाला या चाहे हड्डी वाला chicken भी ले सकते हैं, पर यहाँ पे हमें छोटे-छोटे पीसेस लेना है। हम इस chicken को आधे घंटे के लिए मैरिनेट करेंगे, इसलिए यहाँ पे मैं हाफ टेबल स्पून उतना नमक, हाफ टेबल स्पून उतना अदरक का पेस्ट और हाफ टेबल स्पून उतना लहसुन का पेस्ट। मैं यहाँ पे करी लीव्स ली हूँ जिसे मैंने अच्छे से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है और उसी के साथ मैं यहाँ पे ऐड करने जा रही हूँ एक टेबल स्पून उतना लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून उतना ज़ीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। आप यहाँ पे अपने हिसाब से डाल सकते हैं, मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ। एक टेबल स्पून उतना ग्रीन चिली सॉस। आप यहाँ पे ग्रीन चिली पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे तो एक टेबल स्पून उतना ग्रीन चिली सॉस की जगह पर। हाफ टेबल स्पून उतना ब्लैक पेपर पाउडर। मैं यहाँ पे आधा नींबू का रस का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप इसकी जगह पर टू टेबल स्पून उतना कर्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ, अच्छे से मिक्स हो जाए इसलिए। मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ एक टेबल स्पून उतना चावल का आटा और उसी के साथ एक टेबल स्पून उतना कॉर्नफ्लावर और फिर से हाथों की मदद से अच्छे से मिला लूँगी। और अच्छे से मिलने के बाद मैं इसे आधा घंटे के लिए मैरिनेशन के लिए छोड़ देती हूँ। Chicken अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई में तेल भी लिया है क्योंकि मैं अब chicken को अच्छे से फ्राई करने जा रही हूँ, इसलिए देखिए तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका था। मैंने इसलिए एक एक पीसेस करके आधे chicken के पीसेस को यहाँ पे मैं फ्राई कर लूँगी एक ही बार में। इसे पकने में लगभग दस मिनट लगते हैं। मैं यहाँ पे एक ही बार नहीं फ्राई कर रही हूँ, थोड़े-थोड़े करके फ्राई कर रही हूँ और अच्छे से एक बार मिला लूँगी दो मिनट के बाद। और इसे पकने में दस मिनट लगते हैं। इसी तरह से मैं अच्छे से पका लूँगी chicken को। यहाँ पे हमें chicken को पूरी तरह से पका लेना है, मतलब हंड्रेड परसेंट उतना पूरी तरह से पक जाना चाहिए। देखिए यहाँ पे पक चुका है, अब मैं निकाल ले रही हूँ और इसी तरह से जितने बचे हैं उतने भी फ्राई कर लूँगी।
मैं यहाँ पे कढ़ाई ली हूँ और यहाँ पे मैं जो फ्राई किया हुआ तेल था ना, उसी तेल का मैं यहाँ पे दो चम्मच उतना इस्तेमाल कर रही हूँ। देखिए, यहाँ पे तेल भी थोड़ा सा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ दस से पंद्रह उतनी कूटी हुई लहसुन की कलियाँ और एक टेबल स्पून उतने अदरक के पीसेस और चार से पाँच उतने हरी मिर्च कटी हुई और थोड़ी सी करी लीव्स। इन सब चीज़ों को मैं एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पका लूँगी क्योंकि कच्चापन दूर हो जाए इसलिए। और इसी के साथ मैं यहाँ पे ऐड करने जा रही हूँ जो फ्राई की हुई chicken. हमें यहाँ पे सिर्फ दो से तीन मिनट तक ही पकाना है, बहुत नहीं पकाना है, सिर्फ दो से तीन मिनट तक। देखिए, यहाँ पे दो से तीन मिनट अच्छे से हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पे गैस के फ्लेम को बंद कर दूँगी क्योंकि ये पूरी तरह से अब अच्छे से पक चुका है। अगर आपको मेरी बनाई हुई chicken65 की Recipe अच्छी लगी हो तो mtkitchen channel को subscribe कर देना और इस वीडियो को like, share, कमेंट कर देना और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना क्योंकि बढ़िया बढ़िया सी वीडियो जल्द से जल्द मिल सके।